हेलो, कैसे हो आप सब लोग? और आज है दिन शुक्रवार, तारीख है अट्ठारह और आज की जो है डेट मुझे याद है क्योंकि आज सुबह ही जो है मैंने कैलेंडर में जो है डेट देख ली थी। तो आज 18 तारीख है, दिन शुक्रवार है और अभी जो है टाइम हो रहे हैं पौने तीन, दो बज के पैंतालीस मिनट हाँ। और आज जो है व्लॉग दिन में शुरू हो रहा है क्योंकि आज सुबह से जो है तबीयत थोड़ी मेरी ख़राब हो रही थी। एक तो मेरे को गले में थोड़ा सा दर्द हो रहा था, जैसे घूटते हैं कोई चीज़ तो दर्द होता है, वो हो रहा था। और थोड़ा सा सर भारी भारी हो रहा था। पहले तो मैंने सोचा कि आज नहीं बनाती मैं व्लॉग, पर फिर थोड़ा सा दिन में जब खाना वगैरह खाया तो थोड़ा सा जो है बॉडी में थोड़ी सी हिम्मत सी हुई, तो मैंने बोला चलो स्टार्ट कर देते हैं व्लॉग। तो आज का व्लॉग जो है दिन से स्टार्ट हो रहा है, तो मैं आपको जो है दिन से लेकर शाम तक का जो भी मेरा रूटीन होता है आज मैं वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और कुछ सब्सक्राइबर का जो है मेरे पास कमेंट आ रहा था कि मैम आप ये बताइए आप कितने जो हो, एजुकेशन क्या है आपकी, आपने कितनी पढ़ाई करी है। तो मैंने सोचा ये भी मैं शेयर कर देती हूँ वीडियो में। और तो मैं आप लोगों को बता दूँ, जो भी पूछ रहा था उनको मैं बताना चाहती हूँ कि मैंने जो है पोस्ट ग्रेजुएशन करा हुआ है, मैं पोस्ट ग्रेजुएट हूँ, मैंने एम कॉम करा हुआ है और एम कॉम के बाद जो है मैंने एल एल बी भी करा हुआ है। और शादी से पहले मैं कोर्ट में प्रैक्टिस करती थी। आ, सन 2014 या सन 2014 को जो है मेरा रजिस्ट्रेशन है देहरादून की बार काउंसिल में। और यश के होने के बाद से मैं कोर्ट में जाना बिल्कुल बंद कर दिया था। शादी के बाद भी मैं एक दो बार जो है जब भी अपना कोई पर्सनल काम आ जाता था, जैसे कोई अपने क्लाइंट का आ जाता था, वो मैं करवाने चली जाती थी। आ, लेकिन यश के होने के बाद जब प्रेग्नेंट थी और जब यश हो गया था उसके बाद से मैंने जो है छोड़ दी प्रैक्टिस। हो सकता है आने वाले टाइम में जब यश थोड़ा सा बड़ा हो जाए, अगर मैं कंफर्टेबल होगी तो मैं फिर स्टार्ट करूँगी। तो ये था मेरा जो है आप लोगों के कमेंट का रिप्लाई। और कुछ कमेंट आ जाते हैं, वो ऐसे कहते हैं कि मैम अभी तो आप नए नए यूट्यूबर हो और आप अभी से जो है रिप्लाई नहीं करती हो, तो इसलिए मैंने बोला अच्छा जो है अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ता है सब्सक्राइबर पे, तो मैंने सोचा बता देती हूँ। और गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, मेरे को बहुत पसीना आ रहा है। और ये जो मम्मी के रूम का जो फ़ैन है इसमें क्या है, तीन नंबर पे चलाती हूँ तो बहुत ही स्लो चलता है, पसीना आता है मेरे को। और अगर मैं चार नंबर पे करूँगी तो इतना तेज़ चलेगा ये कि मेरे को जो है वीडियो वगैरह बनाती हूँ तो एक दो बार जो है मैंने बनाया, आवाज़ ही नहीं आती, वो फ़ैन की आवाज़ आती रहती है। आ, तो चलिए फिर आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं और अपना जो है evening routine मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और चलिए फिर मिलते हैं थोड़ी देर।
यहाँ पे मैं आ गई थी मम्मी के रूम में झाड़ू मारने के लिए और इस टाइम जो है चार या सवा चार बज रहे थे और ये डेली का रूटीन है हमारा। हमारा क्या सभी लोगों का होता है, शाम की और सुबह की झाड़ू जो होती है वो तो फिक्स होती है कि लगती ही लगती है, चाहे गंदा हो चाहे ना हो। वैसे तो सुबह ही झाड़ू लगी थी और गंदा वगैरह तो कुछ नहीं था, पर एक नियम जो होता है वो चलता ही है, दिन छिपे से पहले ही जो होती है एक बार झाड़ू ज़रूर लगती है हम लोगों के यहाँ, आप लोगों के यहाँ भी होती होगी।
और मम्मी के रूम में झाड़ू लग गई थी, यश के कमरे में जो मेरा वाला रूम है उसमें मैंने पहले ही लगा दी थी। अब जो है मैं बरामदे में मार रही थी, कूड़ा वगैरह तो कुछ था नहीं, पर ये था कि ऐसी मैं मार रही थी कि शायद कुछ हो तो फिर ये होता है कि दिन छिपे के बाद फिर झाड़ू नहीं लगती है हमारे यहाँ, तो इसलिए दिन छिपे से पहले पहले जो है चार साढ़े चार बजे तक जो है मैं लगा देती हूँ झाड़ू। और जब बरामदे में झाड़ू हो गई थी तो उसके बाद मैं आ गई थी यहाँ पे बाहर। और बाहर जो था, बाहर सिर्फ पत्ते वगैरह पड़े हुए थे, क्योंकि हमारे घर में जो है बेलपत्री का पेड़ है तो उसके पत्ते जो होते हैं सूखे वगैरह वे जो पत्ते होते हैं वो थोड़े बहुत जो होते हैं यहाँ पे गिर जाते हैं, तो उसके लिए जो है थोड़ी झाड़ू मारनी पड़ती है। वैसे यहाँ पे भी गंदा वगैरह नहीं होता है, साफ़ ही होता है। और जब झाड़ू वगैरह हो गई थी तो मैं आ गई थी और जो है चाय पी रहे थे मम्मी और मैं। और आप लोगों में से बहुत लोग कह रहे थे कि अपनी मम्मी से मिलवाओ, तो आज जो है मम्मी से मिलवा देती हूँ मैं आप लोगों को। और आने वाले व्लॉग्स में भी जो है मम्मी से मिलवाती रहूँगी आपको। मम्मी थोड़ा हिचकिचा रही थी आने में, फिर मैंने बोला कि नहीं कोई बात नहीं है, अगर आपको लग रहा है कि आप आ सकते हो तो आ जाओ, ऐसे कोई बात नहीं। फिर मम्मी ने बोला चलो कोई नहीं, आ जाती हूँ मैं, अब आने वाले टाइम में तो आगे आना ही पड़ेगा। तो इसलिए फिर मम्मी और मैं जो है यहाँ पे चाय पी रहे थे। और चाय के साथ जो है हम रस ही लेते हैं, बिस्कुट या नमकीन मुझे अच्छी नहीं लगती है, और रस जो होता है ठीक रहते हैं, थोड़ा सा जो होता है कि उसमें जो होता है चीनी वगैरह भी कम होती है और अच्छे भी लगते हैं, क्रंची क्रंची होते हैं। तो मेरे को जो होता है बिस्कुट से अच्छे जो होता है रस ही लगते हैं मुझे। तो यहाँ पे जो है मम्मी और मैं रस ही खाते हैं शाम के टाइम। और शाम के टाइम की जो चाय होती है उसके साथ जो होती है बातें भी हो जाती है थोड़ी सी कि अब जो है शाम को क्या बनेगा और शाम को और कौन कौन से काम है। तो वही मम्मी और मैं बात कर रहे थे कि क्या क्या सब्ज़ी पड़ी हुई है, क्या बनाना है क्या नहीं बनाना है। और अगले दिन की भी थोड़ी सी प्लानिंग हो जाती है कि कल ये बना लेंगे, ऐसा कर लेंगे, तो वही होता है। और जो मेरे हस्बैंड है वो शाम के टाइम चाय नहीं पीते हैं, सिर्फ मम्मी और मैं ही शाम को चाय पीते हैं। तो यहाँ पे जो था चाय वगैरह पी रहे थे और थोड़ी बहुत गपशप कर रहे थे। और यश को जो है उसके पापा ने पकड़ के रखा हुआ था, क्योंकि जैसी चाय वगैरह पीते हैं तो वो आ जाता है। तो यहाँ पे जो थी चाय हो गई थी।
हाँ, और ला के दो, ये नहीं मास्क नहीं, कपड़े ला के दो। हाँ ये दे दो,
मम्मा को दो, मम्मा को ये दो,
और ला के दो। हाँ ये भी दो।
ये भी दो मम्मा को, ये दो, ये भी दो मम्मा को। ये सीधे कपड़े कहाँ है? मम्मा को दो, मम्मा को दो।
गिर गया, दूसरा लाओ।
ये लो, ये लो, ये दो, ये दो, ये दो,
ये दे हाँ ये भी गिर गया।
दे दो मम्मा को। ये दो, ये दो।
टॉवल ला दो अपना। हाँ टॉवल ला के दो। पकड़ो पकड़ो पकड़ो। हाँ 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 ये भी पकड़ लिया, ये नहीं गिरा।
तो यहाँ पे आप लोगों ने मम्मी के साथ जो है यश की मस्ती देखी होगी, वो ऐसे ही करता है, कपड़े लाता है और देता है मुझे और खूब खुश होता है। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ। और अब जो है मैं आ गई थी रात के खाने की तैयारी करने और मैं बना रही थी आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी और थोड़ी सी बीन भी थी पड़ी हुई, तो मैंने सोचा वो भी डाल देती हूँ। तो यहाँ पे कढ़ाई जो थी, कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया था और जब तेल गर्म हो गया था तो उसमें जो था मैंने जीरा डाल दिया था। और जब जीरा थोड़ा ब्राउन हो गया था तो उसमें जो मैंने लंबी लंबी प्याज काटी थी, मैंने शिमला मिर्च में जो होता है मेरे को लंबी लंबी प्याज अच्छी लगती है, तो यहाँ पे जो था मैंने लंबी लंबी प्याज डाल दी थी। और जब प्याज जो थी थोड़ी सी ब्राउन हो गई थी तो मैंने उसमें मसाले डाल दिए थे, नमक, मिर्च, कुटा हुआ धनिया, हल्दी और अमचूर। और इसको जो है मैं थोड़ी देर भूनूँगी थोड़ा सा। और जब ये भुन गया था तो तब मैंने इसमें आलू, शिमला मिर्च और थोड़ी सी जो बीन थी वो मैंने इसमें मिला दी थी। और रात के टाइम जो था सब्ज़ी जो होती है थोड़ी ही बनती है, क्योंकि रात के टाइम जो होती है फिर सब्ज़ी बच जाती है तो सुबह जो होता है टेस्ट नहीं आता वो, तो इसलिए रात रात का जो होता है थोड़ी बहुत सब्ज़ी बनती है जो रात को ही ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे जो थी थोड़ी सी पड़ी हुई थी आलू, शिमला मिर्च और ये बीन, तो फिर मैंने बोला थोड़ी ही बना लेती हूँ। और यहाँ पे जो थी सब्ज़ी मेरी पक रही थी और यहाँ पे जो था मैंने साथ के साथ जो है रोटी भी चढ़ा दी थी, मैंने बोला दोनों काम एक साथ हो जाएंगे। और सब्ज़ी जो थी बहुत ही टेस्टी बनी थी। और यहाँ पे जो था मैंने खाना निकाल लिया था, आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी, रोटी और दिन में जो मैंने लाल मलका की दाल बनाई थी वो थोड़ी सी रखी हुई थी तो मैंने वो भी ले ली थी। तो आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए रात का खाना। और जब यहाँ पे खाना वगैरह हो गया था, मैंने बर्तन वगैरह सब कर लिए थे। और बर्तन वगैरह करने के बाद रात के टाइम जो होता है, वैसे तो तीनों टाइम ही जो होता है चूल्हा साफ़ होता है जब जब खाना बनता है, लेकिन रात के टाइम जो होता है मैं अच्छी तरह जो है इसको साफ़ करती हूँ, क्योंकि कीड़े मकोड़े चींटियाँ वगैरह आ जाती है। तो इसको मैंने गीले कपड़े से साफ़ कर दिया था चूल्हे को अच्छी तरह से। और उसके बाद जो है मैं इसको कोलिन से साफ़ करती हूँ। और कोलिन से साफ़ करने से जो होता है एकदम जो इसमें दाग धब्बे से जो दिखते हैं पानी के होते हैं या कोई चीज़ गिर जाती है वो एकदम से साफ़ हो जाते हैं और बहुत अच्छी चमक आ जाती है इसमें। आप लोग भी कभी ट्राई करना कोलिन से साफ़ करके, क्योंकि ये जो ग्लास का ही होता है ये, और जो कोलिन होता है वो स्पेशली ग्लास के लिए ही बना हुआ होता है, तो इससे बहुत अच्छी तरह चमक जाता है, बहुत अच्छी शाइन हो जाती है। और रात को अच्छी तरह अगर चूल्हा साफ़ होता है तो जब हम सुबह उठ के जाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है साफ़ सुथरा चूल्हा देख के। तो।
हेलो, और अभी जो है रात के दस बज चुके हैं और खाना वगैरह हो गया था, किचन वगैरह मैंने साफ़ कर ली है। और अब जो है अब कोई काम नहीं है, यश को भी दूध पिला दिया है मैंने, अब वो रात को जो है दो ढाई बजे करीब उठेगा। और चलिए फिर करते हैं इस वीडियो का एंड। दस बज चुके हैं, काफ़ी लेट हो गया है आज। और कल मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए करते हैं फिर इस वीडियो का एंड, मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।